इसका किसके पक्ष में गिरेगा, किसका भाग ये खुलेगा, इस तॉस्टा, हैद्स इस दे कॉल कप्तान ने बल्ले बाजी का फैसला किया है आगास अच्छा तो अंजाम अच्छा, आज उम्मीद यही है कि सलामी जोडी करेंगे अच्छे तरीके से आगास कदमों का बहतरीन इस्तमाल और उससे भी बहतरीन शाट, चौका इनिंग्स को शुरू करने का इससे बहतर तरीका हो ही नहीं सकता पिक्चर परफेक्ट शॉप एक और खराब गेंद दिशाहीन गेंद वाइड का इशारा अंपायर का विकेट कीपर काफी मुस्ता है बल्ले बाज पूरी तरह से हुआ बेजुबान तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता प्रीज पर आए हैं नई बाले बाज उम्मीद है यह है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अधा करेंगे फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो चीते को पीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा यह बल्ले बास दो-दो हाथ करने की मंच्छा से आए हैं मैदान पर दुक्के के साथ किया है आरम ना लाइन पर कंट्रोल ना लेंथ पर नियंत्रण ये था आमंत्रण पिटाई गे लिया क्लीन स्वीप है ये और क्लियर भी करेगा फील्ड को ओवर की छटी गेंद लेकिन बटो रहा है चौक का और इस गेंद के साथ हुआ ओवर समा बहुत ही प्रभावशाली है ये मीडियम पेस गेंद बास फील्डर के सर के उपर से लगाया शॉर्ट बटोर लिया है चार कदमों का बहतरीन इस्तमाल और उससे भी बहतरीन शाट चाटा इसा लगता है चार का पहाड़ा पढ़ रहे हैं पूरी तरह से छका दिया है बल्ले बास को यह कैच पकड़ा है यह मैच पकड़ा है फड़ा सा इन को संभल की खेलना होगा और कोशिश करनी होगा जिए अंध तक यह नाबाद रहे पहली गेंद पर घबा दिया अपना विकेड ग्रेट कैच बहुत आसान सा कैच डीप में ऐसा लगता है फ्री होम डिलिवरी दे कर गए है कैच एक्सलेंट इनिंग्स गसाउ बहली ऑाँ काम मुश्किल है तब ही तो करने योग्य है और अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है चेंज ओफ पेज गदी में परिवर्तन तथ सब्यूची स्टंप्स की बतियां जल गई बल्लेबाज की बतियां बुझ गई अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको फिर जस्ट गो बाक तो बेसिक्स अच्छी रिवर्सविंग मिली इस गेंद पर बढ़िया लेंध पर बढ़िया गेंध कोई रन नहीं पिछ में थोड़ी सी मदद मौजूद है और गेंदबाज के हाथ में रारेवर्स फिंग का जादू है बढ़िया गेंदबाजी ये आउट करार दिया है अमपायर ने गेंदबाज की बढ़िया गेंदबाजी बल्लेबाज का खाता खुला ही नहीं अब इन्हें सिर्फ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है गती में मिशन के साथ चकमा देने का किया है प्रयास अच्छी स्लो लाइब फील्डर का बढ़िया थ्रो एक डंस डंस के ऊपर अब मूमन यह मिडल ओडर में बैटिंग करते हैं लेकिन आज बैटिंग ओडर में किया है बदलाव देखते हैं क्या भग्ये बदलेगा इनका खास है ये गेंदबाज वो स्विंग कराने में महिर है ये गेंदबाज आउट का इशारा अंपायर की तरफ से और सेलिब्रेशन्स थोड़ा सा इनको संभल की खेलना होगा और कोशिश करनी होगी आंध तक ये नाबाद रहे गती में किया परिवर्तन चकमा दिया बल्लेबाज को और चारो घाने चित अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती अपने नाखुनों को बचा के रखे ये थिलर होने वाला है कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर इस समझ बूच के छुपा कर डाली ये स्लोर गेंड अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस्ट गो बाफ टो बेसिक्स अक्शन में आम स्पीड में कोई बदलाव नहीं लेकिन गेंड आई है थोड़ा सा धी में अडिया स्लोर वन हैंड की बोलर की ये बड़ी अपील लेकिन अमपायर ने कहा नॉट आउट बल्ले बाफ को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंड बाफ के गेंड थोड़ी सी गुरानी है और रिवर स्विंग में ये महारत ही है अच्छी गेंड को स्विंग करवाया सटीक लाइन सटीक लेंथ बल्ले बाफ दुविधा में एक्षिन में ज्यादा बदलाव नहीं लेकिन गेंड की गती में परिवर्था फ्लोर वान गजब की खतरनाग गेंड हर डॉट गेंड के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ घास है ये गेंडबाज रिवर्श स्विंग कराने में महिर है ये गेंडबाज 30 गेंडबाजी बल्ले बाज cooler को मतलब समझाया शून्य का स्टम्स की बतियां जल गई बल्लेबाज की बतियां बुझ गई कमाल की गेंदबाजी वान मोर बैट्समेन डिसमेस्ट लडाई की समापती हो रही है यहाँ बैट्समेन की समापती खादी रोचक फैसला कप्तान का लोर ओर बल्लेबाज को प्रोमोशन दी है बैटिंग ओरडर में गेंद थोड़ी सी गुरानी है और रिवर स्विंग में ये महारती जबरदस्ट गेंद थी लेकिन बड़े आसानी से कर दिया क्लीन बोल बल्लेबाज बाज एक बार फिर बेल्स की बतियां जली बल्लेबाज